यदि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन नहीं मिलते हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाने के बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करें और फिर इस ऑल के बटन को ज़रूर दबा दें। इसके बाद आपको नोटिफिकेशंस मिलने लगेंगे।
नमस्कार, यहाँ पर लेकर आ गए हैं 50 gk के एमसीक्यू, 50 में से 30 का टारगेट दे रहे हैं। बहुत ही शानदार सिलेक्टेड क्वेश्चन होने वाले हैं आपके एग्जाम की दृष्टि से, तो प्लीज़ कोशिश करिएगा 50 में से 30 क्वेश्चन आने के लिए। दोस्तों ये 50-50 क्वेश्चन के वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा कीजिए। यदि आप 50 क्वेश्चन नहीं लगा पाते तो एग्जाम में कई एग्जाम 100 नंबर के होते हैं, कई एग्जाम 200 नंबर के होते हैं, तो कम से कम शिद्दत से 50 क्वेश्चन तो लगाइए और 30 नंबर जरूर लेके आइएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। प्रसिद्ध पुस्तक द रिपब्लिक के लेखक कौन है? तो प्रसिद्ध पुस्तक द रिपब्लिक के लेखक आपके प्लेटो हैं। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अफीम युद्ध किनके बीच लड़ा गया? तो अफीम युद्ध जो हुआ था वो हुआ था ब्रिटेन और चीन के बीच। ऑप्शन नंबर ए ब्रिटेन चीन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जहांदार शाह राज सिंहासन पर किसके मरणोपरांत बैठा था? तो जहांदार शाह बैठा था आपका बहादुर शाह प्रथम के मरणोपरांत। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। गुजरी महल किसने बनवाया था? तो गुजरी महल बनवाया था मान सिंह ने। ऑप्शन नंबर सी मान सिंह सही आंसर है इस प्रश्न के लिए। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो दूसरा ताजमहल रबिया उद दुरानी का मकबरा कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। मुगल काल में तांबे का सिक्का कहलाता था, तो मुगल काल में तांबे का सिक्का जो कहलाता था उसको दाम बोला जाता था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर दाम सही आंसर हो जाएगा। जहांगीर ने थॉमस रो को कहां मिलने का अवसर दिया था? तो जहांगीर ने बोला था थॉमस रो को अजमेर में मिलने के लिए। ऑप्शन नंबर बी अजमेर यहां पर सही आंसर है इस प्रश्न के लिए। शेर शाह का उत्तराधिकारी कौन था? तो शेर शाह का उत्तराधिकारी इस्लाम शाह था। Option number B Islam Shah Sher Shah का उत्तराधिकारी। राग गोविंद के रचनाकार कौन है? तो राग गोविंद के रचनाकार मीराबाई हैं। ऑप्शन नंबर ए मीराबाई यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर है। संत रामदास ने किस ग्रंथ की रचना की? तो संत रामदास ने की थी दास बोध की रचना। कमेंट करके बताइए बीजक के रचनाकार कौन है। ऑप्शन नंबर बी में बीजक लिखा है ना, उसके रचनाकार बताइए, या फिर विनय पत्रिका का रचनाकार आपको याद हो तो विनय पत्रिका का रचनाकार बताइए, बीजक या विनय पत्रिका का रचनाकार। शुद्ध अद्वैतवाद का प्रतिपादन किसने किया था? तो शुद्ध अद्वैतवाद का प्रतिपादन वल्लभाचार्य ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर वल्लभाचार्य सही आंसर है। बाग ए फिरदौस की स्थापना किसने की थी? तो बाग ए फिरदौस नामक जगह की स्थापना महमूद बेगड़ा ने की थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किस घटना का संबंध लॉर्ड वेवेल से नहीं है? तो लॉर्ड वेवेल के बारे में बात हो रही है। क्रिस्प मिशन का भारत आना, इस घटना का संबंध लॉर्ड वेवेल से नहीं है। पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो पुनर्जागरण का अग्रदूत दांते। ऑप्शन नंबर ए यहां पर दांते बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए।
सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था कौन सी थी? सो सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था आपकी काला हाथ, ऑप्शन नंबर ए काला हाथ, ब्लैक हैंड बिल्कुल सही आंसर। निम्न में से कौन मंदिर स्थापत्य की एक शैली नहीं है? तो मंदिर स्थापत्य की शैली जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से दीवान शैली मंदिर स्थापत्य की शैली नहीं कहलाती है। मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी गुजरात बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए ब्लैक पैगोडा, ब्लैक पैगोडा किस राज्य में स्थित है, कमेंट करके बताइए। इस गुफा का निर्माण भगवान विष्णु के सम्मान में करवाया गया था, तो भगवान विष्णु के सम्मान में यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा वराह गुफा, ऑप्शन नंबर ए का निर्माण कराया गया था। भूस्थिर उपग्रह घूमता है, तो भूस्थिर उपग्रह आपका स्थिर ऊंचाई पर, एक फिक्स ऊंचाई पर घूमता है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। भूमध्य रेखा कहाँ से गुजरती है? इनमें से जो ऑप्शंस दिए गए हैं तो भूमध्य रेखा ऑप्शंस के अनुसार केन्या से गुजरती है, ऑप्शन नंबर सी केन्या बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए, मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, बताइए कमेंट करके। कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है? दो ऑप्शन आपको दे रहा हूं, एक है उत्तर प्रदेश और दूसरा है झारखंड। कर्क रेखा इन दोनों में से कहाँ से गुजरती है? क्या इन दोनों से गुजरती है, क्या इन दोनों से नहीं गुजरती है, या इनमें से किसी एक से गुजरती है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर जरूर दीजिएगा। सूर्य व पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी होती है, तो सूर्य व पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी आपकी 4 जुलाई को होगी। निम्न में से किसे व्हाइट ऑफ द अर्थ कहा जाता है? तो व्हाइट ऑफ द अर्थ कहा जाता है मेंटल को, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा व्हाइट ऑफ द अर्थ के लिए। मोना लोआ उदाहरण है किस चीज का? तो मोना लोआ जो उदाहरण है वो सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर ए सक्रिय ज्वालामुखी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। निम्न में कौन सी कार्बनिक चट्टान है? तो कार्बनिक चट्टान जो ऑप्शंस दिए गए हैं इनके अनुसार कोयला एक कार्बनिक चट्टान है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा कोयला। महासागरीय धाराओं में से कौन सी शीत धारा कहलाती है? तो महासागरीय धाराओं में से आपकी दक्षिण अटलांटिक अपवाह शीत धारा कहलाएगी, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। स्थलीय भाग एवं आधार रेखा के मध्य स्थित सागरीय जल को क्या कहा जाता है? तो स्थलीय भाग एवं आधार रेखा के मध्य स्थित सागरीय जल को आंतरिक जल कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी आंतरिक जल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। टर्की किनके मध्य स्थित है? तो टर्की जो है आपका वो काला सागर और भूमध्य सागर के बीच में स्थित है टर्की। मानव इतिहास की प्रथम प्रजाति किसे माना जाता है? तो मानव इतिहास की सबसे पहली प्रजाति जो माना जाता है वो माना जाता है निग्रोइड को, ऑप्शन नंबर सी निग्रोइड यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा।
प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर से तात्पर्य क्या है? तो प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर जो होता है वो जन्म दर एवं मृत्यु दर से इसका संबंध है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है यहाँ पर। दस्त ए लूट अवस्थित है, तो दस्त ए लूट जो अवस्थित है वो आपका ईरान में अवस्थित है। ऑप्शन नंबर ए ईरान सही आंसर है इस प्रश्न के लिए। किसे यूरोप की तेल राजधानी कहा जाता है? तो यूरोप की तेल राजधानी के नाम से जाना जाता है एबरडीन को। ऑप्शन नंबर बी एबरडीन यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? तो पर्ल ऑफ साइबेरिया बेकाल झील को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए बेकाल झील यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। मैक्सिको देश स्थित है, तो मैक्सिको देश आपका किस महाद्वीप में स्थित है? ऑप्शन के अनुसार सही आंसर हो जाएगा उत्तर अमेरिका महाद्वीप में मैक्सिको देश स्थित है। निम्न महाद्वीपों में से किसमें कोई स्थल रूप देश नहीं है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार आपका उत्तरी अमेरिका में कोई भी स्थल रुद्ध देश नहीं है। ग्रेट सॉल्ट झील कहाँ स्थित है? तो ग्रेट सॉल्ट झील आपकी अमेरिका में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी अमेरिका यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा जलप्रपात नर्मदा नदी पर नहीं बना है? तो नर्मदा नदी पर आपका यहाँ पर ऑप्शंस के अनुसार भालकुंड जलप्रपात नहीं बना है, बाकी कपिल धारा, दुग्ध धारा और भेड़ाघाट ये तीनों नर्मदा नदी पर बने हुए हैं। कमेंट करके बताइए नर्मदा नदी का उद्गम स्थल और नर्मदा नदी कहाँ पर जाकर गिरती है, कमेंट करके बताइए। भारत में नदी जोड़ो परियोजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो सबसे पहले नदी जोड़ो परियोजना जो स्टार्ट हुई थी 2002 में स्टार्ट हुई थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। समुद्र तटीय प्रदेशों में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो समुद्र तटीय प्रदेशों में जो है आपकी सम जलवायु पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सम जलवायु सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। काल बैसाखी किसका प्रकार है? तो काल बैसाखी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, एक चक्रवाती तूफान है। ऑप्शन नंबर सी चक्रवाती तूफान इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। वृष्टि छाया प्रभाव किससे संबंधित है? तो वृष्टि छाया प्रभाव आपका पर्वतीय वर्षा से संबंधित है। वृष्टि छाया प्रभाव ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं आपके केरल में। ऑप्शन नंबर सी केरल यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किस स्थान पर वर्षा की विषमता सर्वाधिक हो, होगी? तो वर्षा की विषमता यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं राजस्थान में सबसे ज़्यादा होती है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान के सीएम का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। राजस्थान में कौन मुख्यमंत्री है, कमेंट जरूर करिएगा।
सुंदरवन के जंगल को क्या कहा जाता है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है। तो सुंदरवन के जंगलों को मैंग्रोव वन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर मैंग्रोव वन यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान यहाँ पर ऑप्शंस के अनुसार Port Blair, option number D यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर। नवीन जलोढ़ मृदा को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो नवीन नई जलोढ़ मृदा को कहा जाता है आपका खादर। ऑप्शन नंबर एक खादर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा नई जलोढ़ मिट्टी को। तिलैया बांध किस नदी पर स्थित है? तो तिलैया बांध यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसके अनुसार बराकर नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बराकर नदी। राष्ट्रीय बीज अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय बीज अनुसंधान एवं प्रशिक्षण के लिए आपको बनारसी उत्तर प्रदेश जाना पड़ेगा। Option number A Varanasi Uttar Pradesh यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। काकरापार परियोजना किस नदी घाटी से संबंधित है? तो काकरापार परियोजना जो है आपकी ताप्ती घाटी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए ताप्ती घाटी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। और ये हो गया आपके सुपर फास्ट पचास क्वेश्चन, पता भी नहीं चला। चलो नदियों से संबंधित लास्ट क्वेश्चन था आपका, तो नदी से संबंधित पूछ लेते हैं। ताप्ती घाटी की बात हो रही है तो ताप्ती नदी कहाँ पर गिरती है जाके कमेंट करके बताइए। ताप्ती नदी कहाँ पर जाके गिरती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।